हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज की इस क्लास में आप सभी के लिए 30 Most Important Question होंगे। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखें। और इससे पहले आपको बता दें, अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.cccwifistudy.com पर विजिट करें। यहाँ पर आपको ढेर सारे ट्रिपल सी के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर और उनके पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ या ई बुक डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ ई बुक एंड पीडीएफ पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आप एक न्यू पेज पे आ जाएंगे और यहाँ से जो भी आप पीडीएफ लेना चाहते हैं उसको यहाँ से ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सभी बच्चे जो भी आ चुके हैं एक बार क्लास को शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर सकें। ठीक है, तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। आपसे पूछा है बी आर का फुल फॉर्म क्या होता है, what is the full form of B R. आपको बताना है बी आर का पूरा नाम क्या होता है। ठीक है, तो भाई यहाँ पर आज भी आपके लिए 30 क्वेश्चन हैं और जिसमें आपका स्कोर कितना होना चाहिए, 30 में 30 का होना चाहिए। आपको कोशिश करनी है और कमेंट बॉक्स में लास्ट में बताना भी है कि हाँ आपने इस क्लास में सभी प्रश्नों का बिल्कुल सही सही जवाब किया है। बी आर का फुल फॉर्म आपसे पूछा गया है और आप सभी बच्चे क्लास को शेयर करें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन करें। तो सभी साथी क्लास को शेयर करना बिल्कुल ना भूला करें, आप सभी शेयर करें और क्लास को लाइक भी करें। ओके, पहले क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी आर का फुल फॉर्म क्या होता है, वर्चुअल रियलिटी होता है। तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा, है ना, वर्चुअल रियलिटी हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, और अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है, क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपसे पूछा गया है इम्प्रेस प्रेजेंटेशन में चार्ट को किस तरीके से इंसर्ट किया जा सकता है। ठीक है, इम्प्रेस प्रेजेंटेशन में चार्ट को किस तरीके से इंसर्ट किया जा सकता है, बताएं आप सभी यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर होगा। How can chart be inserted in Impress presentation. Impress presentation में आप चार्ट कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, आप सभी को बताना है। करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आपको इंसर्ट मेनू में जाना है और इंसर्ट मेनू में जाकर के आप चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर एक बार आपको विद प्रैक्टिकल भी बता देते हैं कि कैसे आप चार्ट इंसर्ट कर सकते हैं। हालांकि जो हमने इम्प्रेस की क्लास आपको दी है जिसका प्लेलिस्ट भी अलग से बना हुआ है, आप उसे देख सकते हैं, उसमें हमने ये चीज़ें आपको ऑलरेडी बताई हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे कि आप इम्प्रेस प्रोग्राम में आ चुके हैं, अब अगर यहाँ पर आपको जाना है, मीन्स आपको चार्ट इंसर्ट करना है, तो आपको यहाँ इंसर्ट मेनू में जाना होगा और इंसर्ट मेनू में जाने के बाद यहाँ चार्ट पे आपको क्लिक करना होगा। जब आप चार्ट पे क्लिक करेंगे तब यहाँ पर आप चार्ट इंसर्ट कर पाएंगे। ठीक है, एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे चार्ट के टाइप भी काफ़ी पूछ जाते हैं एग्जाम में कि चार्ट कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर ये चार्ट जो है आपके वो दस प्रकार के होते हैं। कॉलम चार्ट होता है, बार चार्ट होता है, पाई चार्ट होता है, एरिया चार्ट होता है, लाइन होता है, एक्स वाई जैसे स्कैटर चार्ट कहते हैं, बबल, नेट, स्टॉक, है ना। तो इनको आपको याद रखना है, सभी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कॉलम एंड लाइन, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको आनी चाहिए। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब हो गया है ऑप्शन सी, इंसर्ट में जाएंगे, उसके बाद में चार्ट में आप आएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किस प्रोग्राम का उपयोग किया जाता है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा। प्रेजेंटेशन बनाने के लिए आप किस प्रोग्राम का इस्तेमाल करते हैं। अब ऑप्शन को समझना है। पहला ऑप्शन में दिया है एक्सेल, फिर क्या दिया है कैल्क, फिर दिया है पावर पॉइंट, फिर दिया है नन ऑफ these. अब आप लोग बताएं यहाँ पे कौन सा हो जाएगा राइट आंसर। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी पावर पॉइंट। यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है उसमें कौन सा सही होगा? पावर पॉइंट सही होगा, क्योंकि पावर पॉइंट में क्या कर सकते हैं आप, प्रेजेंटेशन बना सकते हैं, ठीक है। और अगर इसके अलावा यहाँ पर दिया होता ऑप्शन आपका, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन अगर दिया होगा आपका इम्प्रेस का, तो इम्प्रेस भी एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है, जैसा कि आपको पता है Libreoffice इम्प्रेस एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है, तो यहाँ पर इम्प्रेस भी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। तो या ध्यान आपको ये देखना है कि क्या वो प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है या फिर नहीं है। तो यहाँ पर पावर पॉइंट भी एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है और इम्प्रेस भी एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है, और अगर ये दोनों दिए होते तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको बोथ ऑफ these का ऑप्शन मिलता, ठीक है, तो आप उससे करेक्ट कर सकते थे। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग देखें, क्वेश्चन नंबर फोर, बताइए यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर होगा। स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहा जाता है? सॉरी, यहाँ पर है मेन फोल्डर। स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहा जाता है? What is the main folder of the storage device called? Interface कहते हैं, रूट डायरेक्टरी कहते हैं, डिवाइस ड्राइवर कहते हैं, रिसाइकल बिन कहते हैं। बताएं यहाँ पे कौन सा आपका राइट आंसर है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उसको कहते हैं रूट डायरेक्टरी। याद रखना है सभी बच्चों को, क्या कहते हैं? रूट डायरेक्टरी कहते हैं। स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को रूट डायरेक्टरी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे पूछा गया है, बाय डिफॉल्ट कोई फाइल निम्न में से किस लोकेशन में सेव होती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट की बात करें, कोई फाइल कहाँ पर सेव होती है? In which of the following locations does a file be saved by default, है ना। कोई फाइल जब आप सेव करते हैं तो वो किस लोकेशन पर सेव होती है? माई कंप्यूटर में सेव होती है, माई डॉक्यूमेंट में सेव होती है, डेस्कटॉप पर सेव होती है, या my picture में सेव होती है।
बताइए, जब आप कोई फाइल सेव करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट कहाँ पर सेव होती है? तो बाय डिफ़ॉल्ट माई डॉक्यूमेंट में सेव होती है। ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा बी आपका माई डॉक्यूमेंट में सेव होती है। बट अगर आप चाहें तो उसकी लोकेशन चेंज कर सकते हैं, आप जहाँ चाहें वहाँ सेव कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट की अगर बात करें तो माई डॉक्यूमेंट में सेव होती है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, और यहाँ पर आपको बताना है, अगले क्वेश्चन में आपको बताना है यहाँ पर किसी फाइल को रीनेम करने की शॉर्टकट की क्या है, ठीक है। अगर आप किसी फाइल को रीनेम करना चाहते हैं तो उसके लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं? What is the shortcut key to rename a file? अगर आप एक फाइल को रीनेम करना चाहते हैं तो क्या है उसकी शॉर्टकट की? तो यहाँ पर हो जाएगा F2, है ना, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। F2 से आप किसी फाइल को रीनेम कर सकते हैं, इसको याद रखना है। चलिए क्वेश्चन अगला देखिए, क्वेश्चन नेक्स्ट आपसे क्या पूछा गया है, किसी भी प्रोग्राम को बंद किया जा सकता है, किसी प्रोग्राम को बंद किया जा सकता है, बताइए किसके माध्यम से? कंट्रोल F2 के माध्यम से बंद कर सकते हैं, अल्ट F4 के माध्यम से बंद कर सकते हैं, शिफ्ट F4 से कर सकते हैं, स्कैप से कर सकते हैं। किसी प्रोग्राम को आप बंद कर सकते हैं मीन्स क्लोज कर सकते हैं। किसी प्रोग्राम को क्लोज करने की शॉर्टकट की आपसे यहाँ पे पूछी गई है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आपका, है ना, अल्ट के साथ F4, alter के साथ आपको क्या करना है, F4 press करना है, तो प्रोग्राम आपका क्लोज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर एट में, और यहाँ पर क्या पूछा है आपसे, पूछा गया है जब एक से अधिक व्यक्ति एक ही समय में एक केंद्रीय कंप्यूटर का उपयोग करता है तब क्या आवश्यक होता है, बताएं। जब एक से अधिक व्यक्ति एक ही समय में एक केंद्रीय कंप्यूटर का उपयोग करता है तब क्या आवश्यक होता है। चलो क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है और आप सभी बच्चों को जवाब करना है। करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी टर्मिनल, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आपको बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा है गूगल के संस्थापक कौन है, who is the founder of Google, बताएं गूगल के संस्थापक निम्न में से कौन है। तो सही जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन बी हो जाएगा लैरी पेज, ठीक है, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा Larry Page. Question number next आपको आंसर करना है और अगला क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है निम्न में से रैम नहीं है, which of the following is not RAM, इसमें से रैम कौन सा नहीं है। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या पूछा है, रैम कौन सा नहीं है, मीन्स कौन सा रैम यहाँ पर नहीं है। ऑप्शन देखिए P RAM, S RAM, B RAM और डी रैम, इसमें से कौन सा रैम नहीं है।
क्वेश्चन नंबर टेन है आपके सामने और आप सभी बच्चों को आंसर करना है भाई, राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा बताएं। ये सभी क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। जो भी नए बच्चे हैं, अभी तक पहले से क्लास नहीं किए हैं, तो आप लोग रेगुलर क्लास करें। और इससे पहले आप सभी को बता दें, जो भी हमने प्रीवियस क्लास कराए हैं आप अच्छे से उनकी प्रैक्टिस कर लें, उन्हें अच्छे से देख लें। ट्रिपल सी क्रैश कोर्स नाम से एक प्लेलिस्ट है, उसको आप अच्छे से पढ़ लें। Libreoffice की प्लेलिस्ट है, उसको आप अच्छे से पढ़ लें। और इस सीरीज में जो भी हमने क्लास कराए हैं आप स्टार्टिंग से क्लास करें, कंटिन्यू क्लास करें, मेहनत से पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। ठीक है, देखो यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑप्शन पहला, ये रैम का एक प्रकार नहीं है, यानी कि ये रैम नहीं है। अब अगर आंसर आपको ना भी पता होता और रैम के बारे में पता होता तब भी आप बता सकते थे। देखो आपको पता है यस रैम क्या होता है, स्टैटिक रैम होता है, यानी कि स्टेटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है, है ना। ऐसे वी रैम क्या होता है, वीडियो रैम होता है, ठीक है। इसके बाद डी रैम क्या होता है, डायनेमिक रैम होता है। तो S RAM, V RAM, D RAM आपको पता है। और यहाँ पर फिर क्या हो जाएगा, पी रैम आपका ये अलग हो जाएगा, यानी कि ये आपका रैम नहीं है। बाकी एस रैम, वी रैम और डी रैम ये सभी रैम ही हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपसे क्या पूछा है, और यहाँ पर आपसे पूछा गया है व्हाट्सएप का मालिक कौन है, who is the owner of WhatsApp. ठीक है, व्हाट्सएप का ऑनर पूछा, यहाँ पे मालिक की बात की गई है। अब बताएं आप, गूगल है, अमेजॉन है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा सी, फेसबुक, है ना। आपको पता है गूगल ने क्या किया, आपको पता है व्हाट्सएप ने क्या किया, व्हाट्सएप ने फेसबुक को खरीद लिया। ठीक है, व्हाट्सएप ने फेसबुक को खरीद लिया है। तो यहाँ पर जो अब मालिक है व्हाट्सएप का वो कौन है, फेसबुक है। तो इसलिए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपको आंसर करना है। और अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है, डैश प्रोग्राम जो आपके कंप्यूटर सिस्टम को वायरस से बचाता है। ठीक है, डैश प्रोग्राम जो आपके कंप्यूटर सिस्टम को किससे, वायरस से बचाता है, वो कौन सा प्रोग्राम है, बैकअप, एंटीवायरस, यूटिलिटी या none of these. Question number twelve में कौन सा हो जाएगा राइट आंसर, तो सिंपल सा है, आपको पता है एंटीवायरस हो जाएगा, है ना। एंटीवायरस प्रोग्राम जो आपके कंप्यूटर सिस्टम को किससे बचाता है, वायरस से बचाता है। तो यहाँ पर हो जाएगा एंटीवायरस। ओके, और अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है आपसे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, कौन से मोबाइल कंपनी ने पहली बार अपने उपकरणों पर इमोजी की शुरुआत की? बताइए कौन सी मोबाइल कंपनी ने पहली बार अपने उपकरणों पर इमोजी की शुरुआत की? ये भी क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन पहला एप्पल हो जाएगा। ऑप्शन पहला एप्पल हो जाएगा, ध्यान रखना है। कौन से मोबाइल कंपनी ने पहली बार अपने उपकरणों पर इमोजी की शुरुआत की? एप्पल ने। ऑप्शन फर्स्ट आपका करेक्ट है, आप सभी को याद रखना है सभी क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा क्या गया है आपसे, पूछा है राइटर में किसी लाइन के अंत में जाने के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे। राइटर प्रोग्राम में अगर आप लाइन के अंत में जाना चाहते हैं, ठीक है, आप जो लाइन है उसके लास्ट में जाना चाहते हैं तो कौन सी शॉर्टकट की है इसके लिए, बताइए कौन सा यहाँ पे करेक्ट आंसर है। लाइन के अंत में अगर जाना है तो आपको केवल और केवल एंड की प्रेस कर देना है, केवल कीबोर्ड से एंड की प्रेस कर देना है तो आप लाइन के अंत में आ जाएंगे, ठीक है। और अगर आप पेज के सबसे अंत में आना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ में एंड प्रेस करना पड़ेगा, फिर कंट्रोल के साथ में एंड आपको प्रेस करना पड़ेगा। ऐसे ही अगर पेज के आप टॉप पर जाना चाहते हैं, सबसे ऊपर जाना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ में फिर आपको क्या करना पड़ेगा, होम की प्रेस करना पड़ेगा, कंट्रोल के साथ में होम की प्रेस करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी एंड, और यहाँ पर सॉरी शिफ्ट लिखा है तो एस एच I F बनाना शायद मिस्टेक हो गई यहाँ पे, तो एस एच I F T होता है शिफ्ट, ठीक है, एस एच I T लिख गया यहाँ पे धोखे से, तो समझ लेना यहाँ पर ये शिफ्ट लिखा गया है, ठीक है, बट इसका यहाँ पे कोई रोल नहीं है। अभी आपका एंड की करेक्ट है आ, लाइन के अंत में जाने के लिए। और अगर आप पेज में सबसे नीचे आना चाहते हैं तो कंट्रोल एंड, और पेज में सबसे ऊपर जाना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ में होम, ये याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, और यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, एक समय में एक कथन को कन्वर्ट और एग्जीक्यूट करता है कौन? इंटरप्रीटर करता है, कंपाइलर करता है, असेंबलर करता है या नन ऑफ these, इसमें से कौन सा होगा? ठीक है, बताइए। Convert and execute one statement at a time, एक ही बार में एक कथन को कन्वर्ट और एग्जीक्यूट कौन करता है? तो यहां पर हो जाएगा ऑप्शन पहला इंटरप्रीटर, है ना। इंटरप्रीटर क्या करता है, एक बार में, एक समय में एक कथन को ही कन्वर्ट करेगा और उसको एग्जीक्यूट करेगा, है ना। और जो कंपाइलर होता है, ठीक है, जो कंपाइलर होता है वो एक साथ में आ, सभी को क्या करता है, कन्वर्ट कर देता है, एक साथ सभी को कन्वर्ट कर देता है। बट इंटरप्रेटर क्या करता है, एक कथन को एक बार में कन्वर्ट करता है, ठीक है। मशीन लैंग्वेज में, जिसको हम आ, मशीन की भाषा बोल सकते हैं, कंप्यूटर की भाषा बोल सकते हैं। तो कंप्यूटर की भाषा आपको पता है कौन सी है, मशीन लैंग्वेज है, यानी कि कंप्यूटर किस भाषा को समझता है, मशीन लैंग्वेज को समझता है, ठीक है। तो मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। और ये भी क्वेश्चन काफ़ी आता है कि जब मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाता है उस कोड को क्या कहते हैं, उस कोड को क्या कहते हैं, तो उस कोड को कहते हैं ऑब्जेक्ट कोड, है ना। कल आपको बताया था, उसको कहते हैं ऑब्जेक्ट कोड। चलिए, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन आपको आंसर करना है 16 का, और यहाँ पे क्या पूछा है, जी I F का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, जी I F का फुल फॉर्म क्या है बताइए। जी I F का फुल फॉर्म आप लोग बताएं क्या हो जाएगा।
यहाँ पे जी I F का फुल फॉर्म पूछा है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है आपसे और यहाँ पर आपको बताना है एक विंडो से दूसरी विंडो में जाने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है। एक विंडो से दूसरी विंडो में, मान लिया कि आपने दो विंडो ओपन कर रखी हैं अपने कंप्यूटर में, दो या तीन या चार विंडो ओपन कर रखी हैं, ऐसे करके अलग अलग प्रोग्राम ओपन कर रखे हैं। अब आप यहाँ से यहाँ जाना चाहते हैं या यहाँ जाना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, कौन सी शॉर्टकट की आप इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, और ये सभी विंडोज शॉर्टकट की हमने अपनी वेबसाइट पर भी पोस्ट की हैं, आप लोग पढ़ सकते हैं। शायद कल आपको हमने दी थी ये सभी शॉर्टकट की, उसका लिंक हम भेज देंगे आपके टेलीग्राम पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे, जहां से भी आप लोग सारी शॉर्टकट की अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अल्ट के साथ में टैब आपको प्रेस करना है, अल्ट आपको दबा लेना है, टैब प्रेस करते जाएंगे तो यहाँ से आप यहाँ आ जाएंगे, यहाँ से आप यहाँ आ जाएंगे, ऐसा करके आप स्विच हो सकते हैं किसी दूसरी विंडो पर। अल्ट के साथ में आपको क्या करना है, टैब प्रेस करना होगा। चलिए क्वेश्चन अगला देखिए, पूछा क्या गया है आपसे, पूछा है एसेसरीज में निम्न में से कौन सा विकल्प होता है। एसेसरीज में कौन सा विकल्प होता है, which of the following option do accessories have. यहाँ पे कौन सा नोटपैड हो जाएगा, वर्ड पैड हो जाएगा, कैलकुलेटर हो जाएगा या ऑल ऑफ these हो जाएगा। तो एसेसरीज में कौन सा विकल्प होता है, आपसे ये पूछा है कि कौन सा विकल्प होता है, तो यहाँ पर ये डी हो जाएगा, ऑल ऑफ these. ये सभी विकल्प आपको मिलते हैं एसेसरीज में। जब आप स्टार्ट बटन पे जाते हैं, स्टार्ट मेनू में जाते हैं, वहां से जो एसेसरीज का ऑप्शन मिलता है उसमें ये सारे ऑप्शन होते हैं। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हमारा डी है यहाँ पर, all of these. Question number अगला पूछा है आपसे, और यहाँ पर आपसे पूछा है word processor Windows operating system का पार्ट है, dash word processor Windows operating system का पार्ट है। मुझे लगता है ये क्वेश्चन सभी बच्चे गलत करेंगे। ठीक है, आप सभी का इसमें गलत होगा, आप लोग चेक करें कि कितने बच्चों ने इसका जवाब बिल्कुल करेक्ट दिया है। समझना है आपको, वर्ड प्रोसेसर, ठीक है, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग है, यानी कि उसी का हिस्सा है। किसका? विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का ही एक पार्ट है। कौन सा है ऐसा? नोटपैड है, वर्ड पैड है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है या पेज मेकर है, बताइए। और वर्ड प्रोसेसर की बात की गई यहाँ पे, तो यही आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है। चलिए यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप सभी को जल्दी से जवाब करना है। ठीक है, राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, तो राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन बी, वर्ड पैड क्या होगा? वर्ड पैड आपका राइट आंसर होगा। देखिए पूछा है डैश वर्ड प्रोसेसर, ठीक है, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट है। जब आप विंडोज करते हैं, है ना, जब आप विंडोज डालते हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम में, तो उस विंडो के साथ में कई सारे आपको प्रोग्राम मिलते हैं। जैसे आपने देखा होगा, क्योंकि विंडोज किसका है, माइक्रोसॉफ्ट का है, है ना, तो आपने देखा होगा एक तो आपको इंटरनेट एक्सप्लोरर मिल जाता है, है ना, विंडोज़ के साथ में ही। आपको M S paint, M S paint भी आपको किसके साथ मिलता है, विंडोज़ के साथ ही तो मिलता है, आपको अलग से नहीं डालना पड़ता है। आपको नोटपैड भी इसी के साथ मिलता है, है ना। बट यहाँ पे इन्होंने वर्ड प्रोसेसर की बात की, ऐसा कौन सा वर्ड प्रोसेसर है जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का ही पार्ट है, तो आप कह सकते हैं यहाँ पर वर्ड पैड जो है आपका, ये वर्ड पैड भी आपको विंडोज के साथ में ही मिलता है, अलग से डालने की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन जो आपका अलग से फिर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, इसको आप, ये पूरा एक पैकेज है, तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आप डाल सकते हैं, यानी कि एम एस ऑफिस आप इसमें फिर इंस्टॉल अलग से कर सकते हैं। एम एस ऑफिस का एक पूरा पैकेज है, लेकिन यहाँ पर जो आपके विंडोज़ के साथ में मिल जाता है वो आपको वर्ड पैड मिल जाता है, और वर्ड पैड भी एक प्रकार का क्या है, वर्ड प्रोसेसर है, ठीक है। तो इसको याद रखना है, यहाँ पर ऑप्शन हमारा we correct हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन अगला आप लोग करें, और यहाँ पर आपसे पूछा है हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें कहाँ सेव होती हैं। हार्ड डिस्क से कोई फाइल डिलीट कर दी आपने तो वो कहाँ सेव होती है। हार्ड डिस्क डिलीट की गई फाइल आपकी कहाँ सेव होती है, तो बस सिंपल सा है, रिसाइकल बिन में सेव होती है। ऑप्शन पहला करेक्ट है यहाँ पे, रिसाइकल बिन में आपकी वो फाइल सेव हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, पूछा क्या गया है आपसे, क्लियर फॉर्मेटिंग से आप किसी टेक्स्ट को अनफॉर्मेट कर सकते हो, ठीक है, यानी कि आपने कोई टेक्स्ट को फॉर्मेट किया है और आप उसको क्लियर फॉर्मेट कर देंगे तो क्या वो अनफॉर्मेट हो जाएगा, पहले जैसा हो जाएगा? बिल्कुल सही है, आप क्लियर फॉर्मेटिंग से किसी भी टेक्स्ट को कैसा कर सकते हैं, अनफॉर्मेट कर सकते हैं, है ना, उसकी फॉर्मेटिंग को हटाया जा सकता है क्लियर फॉर्मेटिंग से, उसकी फॉर्मेटिंग को आप हटा सकते हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर पहला करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा क्या गया आपसे, राइटर प्रोग्राम में हेडिंग थ्री लगाने के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं। राइटर प्रोग्राम में अगर आपको हेडिंग थ्री अप्लाई करनी है तो कौन सी शॉर्टकट की आप यूज करते हैं, बताइए कौन सी शॉर्टकट की आप यूज करते हैं। कंट्रोल के साथ में थ्री, कंट्रोल के साथ में थ्री से आप क्या करेंगे, हेडिंग थ्री अप्लाई करेंगे। हेडिंग थ्री अप्लाई करने के लिए ये शॉर्टकट की है। यहाँ पर ये हेडिंग टू अप्लाई करने की शॉर्टकट की है। हेडिंग टू अप्लाई करनी है तो कंट्रोल टू, और हेडिंग वन अप्लाई करनी है आपको तो कंट्रोल के साथ में वन आपको प्रेस करना होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, राइटर प्रोग्राम में अधिकतम फॉन्ट साइज कितना बढ़ाया जा सकता है। अगर आप मैक्सिमम फॉन्ट साइज बढ़ाने की बात करें तो कितना बढ़ा सकते हैं राइटर प्रोग्राम में।
तो सही जवाब यहाँ पर क्या होगा, अधिकतम फंड कितना बढ़ाया जा सकता है, ये पूछा है बढ़ाया कितना जा सकता है, तो 999 है ना, 999.9 इतना आप बढ़ा सकते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पे पॉइंट नाइन नहीं दिया है तो भी आप इसे करेक्ट कर सकते हैं। तो आप इतना क्या साइज बढ़ा सकते हैं, मैक्सिमम फंड साइज आप ये कर सकते हैं। और मिनिमम फंड साइज आप कितना कम कर सकते हैं, तो यहाँ पर अगर कम से कम करेंगे तो आप दो कर सकते हैं, दो से कम फिर आप नहीं कर सकते हैं। बट अगर आपसे पूछें कि राइटर प्रोग्राम में जो ड्रॉप डाउन मेनू होता है उसमें फॉन्ट साइज मैक्सिमम कितना होता है, तो वहाँ पर फिर 96 मैक्सिमम होता है और मिनिमम कितना होता है, सॉरी मिनिमम आपका होता है वहाँ पे 6। ठीक है, तो 6 और 96 ये आपका होता है आ, उस ड्रॉप डाउन मेनू में फंड का साइज। बट 6 से कम भी कर सकते हैं, यानी कि कम कितना फिर दो कर सकते हैं। ये आपको मैनुअल वहाँ पे भरना पड़ेगा। और अगर आप 96 से भी बढ़ाना चाहते हैं तो 999.9 कर सकते हैं, बट इसको भी आपको मैनुअल रूप से वहाँ पे टाइप करना पड़ेगा। ठीक है, तो याद ध्यान रखना है कि कैसे आपसे पूछे गया और कौन से यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, इससे आपको आइडिया आ जाएगा कि मुझे कौन सा वाला करेक्ट करना है। अगला क्वेश्चन देखिए, राइटर में कमेंट इंसर्ट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं? अगर आपको कमेंट इंसर्ट करनी है तो कौन सी शॉर्टकट की आप इसके लिए इस्तेमाल करेंगे? तो कमेंट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की है कंट्रोल आल्ट और सी। कंट्रोल आल्ट और सी से आप कमेंट इंसर्ट कर सकते हैं राइटर प्रोग्राम में। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा क्या गया है, इम्प्रेस में जब आप कोई स्लाइड इंसर्ट करते हैं उसमें जो टेक्स्ट लिखने की जगह होती है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, इम्प्रेस प्रोग्राम में जब आप कोई स्लाइड इंसर्ट करते हैं और जब आप स्लाइड को इंसर्ट करते हैं तो वहां पर टेक्स्ट लिखने के लिए कुछ स्थान होता है, उस स्पेस को क्या कहते हैं, उस जगह को क्या कहा जाता है, बताइए। यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, उस जगह को कहते हैं प्लेस होल्डर। जब आप इम्प्रेस में कोई स्लाइड को इंसर्ट करते हैं तो वहां पर आपने देखा होगा ये कैसे बॉक्स ऐसे मिलते हैं आपको, यहाँ पर लिख सकते हैं आप टाइटल अपना डाल सकते हैं, यहाँ पर कुछ और टेक्स्ट लिख सकते हैं। तो एक स्लाइड में इस प्रकार से आपको बॉक्स ऐसे मिलते हैं, इनको क्या बोलते हैं, इन बॉक्स को क्या बोलते हैं, प्लेस होल्डर बोलते हैं। याद रखना है, इनको क्या कहते हैं, प्लेस होल्डर कहते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा, प्लेस होल्डर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा है क्या इम्प्रेस प्रोग्राम में, क्या इम्प्रेस प्रोग्राम में रीसेट फाइल को क्लियर किया जा सकता है? तो यहाँ पे रिसेंट है, रिसेट नहीं है, रिसेंट है। ठीक है, तो क्या इम्प्रेस प्रोग्राम में रिसेंट फाइल को क्लियर किया जा सकता है? यहाँ पे है आपका रिसेंट, तो यहाँ पर ट्रू एंड फॉल्स में आपको आंसर करना है, तो बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं, ऑप्शन यहाँ पे पहला करेक्ट हो जाएगा। और रिसेंट फाइल होती क्या है आपको ये बता देते हैं पहले।
तो जब आप इम्प्रेस प्रोग्राम में आते हैं और यहाँ पर इम्प्रेस में आए, राइटर में आए, किसी प्रोग्राम में आए, जब आप यहाँ फाइल पे जाकर के ओपन करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर देखो नीचे एक ऑप्शन दिया है रिसेंट डॉक्यूमेंट्स का, यहाँ पे नो डॉक्यूमेंट्स लिखा हुआ है। ये जो रिसेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट आपको नजर आते हैं उनको आप क्लियर भी कर सकते हैं, उनको आप यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं, है ना, वो सारे डॉक्यूमेंट यहाँ से आप हटा भी सकते हैं। और रिसेंट डॉक्यूमेंट क्या होता है, शायद इस पर आगे क्वेश्चन आपको मिलेगा तो अभी समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, क्या इम्प्रेस प्रोग्राम में रिसेंट फाइल को क्लियर किया जा सकता है? बिल्कुल सही है, आप क्लियर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला आप देखिए, पूछा है आपसे किसी प्रोग्राम में रिसेंट फाइल क्या होती है, है ना। क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, रिसेंट फाइल होती क्या है। तो आपको ऑप्शन समझना है पहले। देखो उस प्रोग्राम में सेव की गई फाइल है, उस प्रोग्राम में अगर आपने कोई फाइल सेव की तो वो फाइल है, उस प्रोग्राम में हाल ही में बनाई गई फाइल्स हैं, हाल ही में डिलीट की गई फाइल्स हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो किसी प्रोग्राम में जो रिसेंट फाइल होती है वो क्या होती है, यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी है, ऑप्शन नंबर बी। उस प्रोग्राम में हाल ही में बनाई गई जो फाइल होती हैं वो रिसेंट फाइल में आ जाती हैं। आपने उस प्रोग्राम पर कुछ काम किया, हाल ही में जो फाइल्स बनाई हैं, तो जब भी आप रिसेंट फाइल पे जाएंगे तो वहाँ पर जो पिछली हाल ही में फाइल आपने बनाई होती है वो आपको दिखाई देती है और वहाँ से भी आप उसे ओपन कर सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ और याद रखना है, अगर ये ऑप्शन यहाँ पे ना दिया होता, ऑप्शन बी ना दिया होता, तब ऑप्शन आपका पहला वाला करेक्ट हो सकता था, उस प्रोग्राम में सेव की गई फाइल। देखो उस प्रोग्राम में फाइल तो आपने बहुत सारी सेव की होती हैं, लेकिन यहाँ पर आप आपको ये आंसर करना है कि अगर ये ऑप्शन दिया है तो कि उस प्रोग्राम में जो हाल ही में है ना रिसेंट फाइल की यहाँ पे बात की गई है, जो हाल ही में फाइल बनाई गई होती है वो वहाँ पर आपको शो होती हैं। और ये सभी फाइल्स को आप चाहो तो इस लिस्ट से हटा भी सकते हो, इसको रिमूव भी कर सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन अभी बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इम्प्रेस प्रेजेंटेशन में आप किसी वीडियो फाइल को भी जोड़ सकते हैं, बताएं। इम्प्रेस प्रेजेंटेशन में अगर आप कोई वीडियो फाइल जोड़ना चाहते हैं तो क्या उसको जोड़ सकते हैं? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर, बिल्कुल आप जोड़ सकते हैं, है ना। कल की क्लास में, कल से पहले वाली क्लास में ही आपको बताया था, वीडियो दिखाया था भी हमने, उसमें इंसर्ट करके कैसे आप जोड़ सकते हैं। तो इम्प्रेस प्रेजेंटेशन में आप किसी वीडियो फाइल को भी जोड़ सकते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए क्या पूछा है, इम्प्रेस प्रोग्राम में न्यूनतम जूम साइज कितना किया जा सकता है? न्यूनतम जूम साइज कितना किया जा सकता है बताएं। कम से कम जूम साइज आप कितना कर सकते हैं इम्प्रेस प्रोग्राम में। याद रखना ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो कम से कम आप 5%, कम से कम आप 5% जूम कर सकते हैं और मैक्सिमम आप 3000% जूम कर सकते हैं। ये मिनिमम आपका है 5%, मैक्सिमम आपका है, ठीक है, तो ध्यान रखना है। चलिए, और आज का अंतिम क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है आपसे। आपसे पूछा गया है Libreoffice में सभी ओपन फाइल्स को एक साथ सेव करने के लिए निम्न में से किसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, किसका इस्तेमाल करेंगे। Libreoffice में अगर आप सभी ओपन फाइल्स को एक साथ सेव करना चाहते हैं तो आप कौन सा ऑप्शन सही करेंगे? सेव का करेंगे, सेव ए कॉपी का करेंगे, सेव ऑल का करेंगे, सेव एज का करेंगे।
बताइए तो कौन सा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, फिर आपको सेव आल पे क्लिक करना होगा। किस पे? सेव आल पे आपको क्लिक करना होगा। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी। ठीक है, सेव से नॉर्मल आप जब पहली बार फाइल बनाते हैं तो उसको हम सेव बटन पे क्लिक करके उस फाइल का एक नाम देते हैं और वो फाइल हमारी सेव हो जाती है। सेव ए कॉपी में क्या होता है, जैसे हमने जो फाइल ऑलरेडी सेव की है अगर उसकी एक अलग से कॉपी सेव करना चाहते हैं तो सेव ए कॉपी पे क्लिक करेंगे तो वो उसका एक नाम डालकर आप उस कॉपी को भी सेव कर सकते हैं। सेव ऑल से जितने भी आपने फाइल्स को ओपन कर रखा है सभी को आप सेव कर सकते हैं। और सेव एज, जैसा कि आपको बार बार बताते रहते हैं, सेव एज से क्या होता है, सेव एज से आप उसी फाइल को अगर डुप्लीकेट फाइल बनाना चाहते हैं, मीन्स आपने एक फाइल राम नाम से सेव की है, है ना, तो उसी फाइल को अगर आप सेव करना चाहते हैं किसी दूसरी लोकेशन में या किसी दूसरे नाम से, तो उस फाइल को आप आ, सेव एज कर सकते हैं। और सेव एज से हम उसको दूसरी लोकेशन दे सकते हैं या दूसरे नाम से उसको हम सेव कर सकते हैं। तो दो फाइल आपकी अलग अलग सेव हो जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा सेव सेव आल वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और आज की क्लास बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बच्चों को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी हो उसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और जो भी साथी चैनल पर नए हैं आप लोग सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी ऑन करें। और आप सभी अपने मॉक टेस्ट, अपनी प्रैक्टिस हमेशा करते रहें, बराबर करते रहें, क्योंकि प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको एमसीक्यूज पढ़ने हैं अच्छे से और क्विज करनी है। ठीक है, तो ढेर सारे क्विज आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे, इसके लिए आप विजिट कर सकते हैं W W W dot triple C wifi C dot com और इस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है। इसके अलावा अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में नीचे पूछ सकते हैं। Thanks for watching, thank you, good night to all.